नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूँ आपका YouTube channel K K sir book tubing में। तो चलिए दोस्तों, पार्ट टू में फिर से शुरुआत करते हैं। आ, इसके पहले मैं थोड़ा सा याद दिला दूँ आपको कि पार्ट वन में मैंने सिखाया था, आ, जो मैंने हिंदी से मैं हिंदी सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, हिंदी के साथ साथ English भी सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो पार्ट वन में मैंने सिखाया था, फिर से याद दिला देता हूँ कि ये ये सब चीज़ें मैं सिखाया था। आ, तो हमारे चैनल में जाके देख लीजिएगा आप पार्ट वन में, ठीक है। तो ये सब मैंने सिखाया था, इसको बार बार आप देखिए, रिपीटेशन करिए और सीखिए। ठीक है दोस्तों, तो चलिए मैं शुरुआत करता हूँ। ख़ासकर उन लोगों के लिए कहता हूँ जो अभी लोग काम कर रहे हैं, मजदूर लोग हैं, पढ़े लिखे नहीं हैं, चाहते हैं कि उन लोग चाहते हैं कि हम कुछ पढ़ें, कुछ करें, तो हमारा यूट्यूब चैनल देखें, ज़रूर वहाँ से सीखेंगे। ठीक है, तो चलिए पार्ट टू में हम चलते हैं। तो पार्ट टू में यहाँ से शुरुआत करेंगे। देखिए पार्ट टू में मैंने लिख रखा हूँ पहले से, तो आप देख लीजिए। इसको मैं पढ़ के सुना देता हूँ, फिर आप इसी तरह से प्रैक्टिस करिएगा सीखने का। इसके साथ English भी ले चलेंगे। तो सबसे पहले मैं इसको पढ़ के सुना देता हूँ। च, छ, ज, झ, य। फिर से मैं पढ़ दे रहा हूँ। च, छ, ज, झ और य। इसके बाद मैं English में कर दे रहा हूँ, ठीक है, तो आप English भी देख लीजिएगा। तो फॉरेन भाइयों से इतना रिक्वेस्ट, फॉरेनर भाइयों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग English के सहारे हिंदी सीखने का कोशिश करिए। और जो English मीडियम के बच्चे लोग हैं, हिंदी सीख सीखते ही हैं, तो English के ज़रिए आप ये सब वर्ड को, ये सब अक्षर को कैच करिए। ठीक है दोस्तों, तो चलिए मैं सी एच से च और सी यहाँ पर डबल एच लगाएंगे, एच से छ। अब ये हो जाएगा आपका जे, जे से ज, जे एच से झ। इसमें आप कैपिटल लगा सकते हैं जे, और ये कैपिटल जे कर सकते हैं स्मॉल ए, और ये वाई एन से जो मैं पहले कखा में लगाया था मैंने, वही मैंने यहाँ पे लगा दिया इसका यूज। तो चलिए सर मैं इसको पढ़ के सुना देता हूँ, फिर आप घर पे आप रिपीट करिएगा।
ओके, तो लीजिए, देखिए सी एच से च, सी डबल एस से छ, जे से ज, जे एच झ और वाई एन जी से य। ये ज़्यादातर यूज नहीं होता है, इसलिए आप इस पर ध्यान मत दीजिए, सिर्फ चार लेटर पे ही ध्यान दीजिए। ये वाला सी एस से च, सी एस से छ, जे से ज और जे एच ह, ये च छ ज झ।
मैं सब
तो लोग जो हिंदी सीखना चाहते हैं तो इसके फॉलो करिए, और जो English सीखना चाहते हैं तो इस हिंदी के ज़रिए इसको फॉलो करिए। ठीक है दोस्तों, तो English मीडियम के बच्चे लोग ज़्यादातर ये सब वर्ड से, ये सब लेटर से आप हिंदी को कैच करिए और इसको सीखिए। और जो लेबर क्लासेस के लोग हैं जो नहीं पढ़े लिखे हैं तो इसको फॉलो करिए हमारे चैनल को, और कोशिश करिए घर पे बैठकर आधे घंटा, दस मिनट, पंद्रह मिनट जो भी आपको वक्त मिलता है तो आप इसको दीजिए। तो ठीक है दोस्तों, चलिए तब तक यहीं तक है, फिर नेक्स्ट पार्ट थ्री में मिलते हैं। तो जय हिंद, जय भारत।
वन टू।